Welcome to Tez Education. इस वीडियो में आज हम राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य टॉपिक के महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न ऐसे हैं जो कि व्यापम के द्वारा कई दफ़ा पूछे जा चुके हैं, इसीलिए भाई आप पेपर से पहले पूरा वीडियो जरूर देखकर जाइएगा। आपकी परीक्षा में 100% इस टॉपिक से तो भाई ऐसे ही प्रश्न आने वाले हैं। और यह राष्ट्रीय उद्यान अभ्यारण्य का भाई पहला वीडियो है। इसी तरह इस राष्ट्रीय उद्यान अभ्यारण्य के कुल तीन वीडियो हम डालेंगे टॉप प्रश्नों के। चलेगा तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि भाई घाटी गांव वन्यजीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के कौन से जिले के पास स्थित है? देखिए यह प्रश्न एमपी कांस्टेबल परीक्षा 2017 में पूछा गया है, तो भाई काफ़ी प्यारा प्रश्न है, तो हमेशा याद रखिएगा। और ये प्रश्न अन्य परीक्षाओं में भी कई बार पूछा गया है। तो घाटी गांव वन्यजीव अभ्यारण्य जो है भाई ये हमारा कहाँ पर है? ये हमारा ग्वालियर में स्थित है, इतना आप याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि भोपाल में एकमात्र पारिस्थितिकी पर्यटन स्थल निम्नलिखित में से कौन सा है? तो आप याद रखिएगा भोपाल में एकमात्र जो पारिस्थितिकी पर्यटन स्थल है ये है केरवा बांध। कौन सा है भाई? केरवा बांध है जो पारिस्थितिकी पर्यटन स्थल है। अब आप याद रखें ये कहाँ पर है? भोपाल में। भोपाल में भाई हमारा IT park भी है। क्या है? भोपाल में IT park भी मौजूद है। भार और भोपाल में भाई क्या है? वन विहार भी है। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि मंडला प्लांट जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? आप हमेशा याद रखें कि मंडला प्लांट जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान जो है यह हमारे मध्य प्रदेश में ही स्थित है। कहाँ पर है भाई? मध्य प्रदेश में स्थित है भाई जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि बाघों का सबसे बड़ा घनत्व वाला अभ्यारण्य कौन सा है? सबसे ज़्यादा बाघों का घनत्व कौन से अभ्यारण्य में? तो आप हमेशा याद रखें बाघों का सबसे बड़ा घनत्व वाला जो अभ्यारण्य है यह है हमारा बांधवगढ़ अभ्यारण्य। ठीक है भाई, कौन सा? बांधव। अब बात आती है कि बांधवगढ़ अभ्यारण्य कौन से जिले में? तो याद रखना बांधवगढ़ अभ्यारण्य भाई हमारा कहाँ पर है? उमरिया जिले में है बांधवगढ़ अभ्यारण्य। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि सतपुड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? बड़ा प्यारा सा प्रश्न है, तो आप हमेशा याद रखें कि सतपुड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है यह हमारा होशंगाबाद में स्थित है। कहाँ पर है भाई? होशंगाबाद में सतपुड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है। अगला प्रश्न है कि निम्नांकित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जो कि मध्य प्रदेश में नहीं है? चार विकल्प आपकी स्क्रीन पर है, तो आप याद रखें मध्य प्रदेश में जो राष्ट्रीय उद्यान नहीं है इसका नाम है भाई बनेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है भाई, ये मध्य प्रदेश में नहीं है। इसके अलावा वन विहार हमारा बांधवगढ़ और कान्हा, ये तीनों के तीनों कहाँ पर है भाई? मध्य प्रदेश में। लेकिन अब आप बताओगे वन विहार कौन से जिले में है, बांधवगढ़ कौन से जिले में है और कान्हा राष्ट्रीय उद्यान भाई कौन कौन से जिले के अंतर्गत आता है। प्रश्न बनता है अगला कि भाई खियोनी अर्थात खिवनी अभ्यारण्य कौन से जिले में स्थित है? बड़ा शानदार प्यारा सा प्रश्न है, तो आप हमेशा याद रखें कि खियोनी या खिवनी अभ्यारण्य जो है यह हमारा मौजूद है भाई देवास जिले में। कहाँ पर है? देवास में। पूरे आप प्रश्न आप, आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि पूरे प्रश्न आपके एमपी कांस्टेबल में ही पूछे गए हैं। प्रश्न है अगला कि गांधी सागर अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तो आप हमेशा याद रखें कि जो गांधी सागर अभ्यारण्य है यह मौजूद है मंदसौर में। कहाँ पर है? गांधी सागर अभ्यारण्य मंदसौर में मौजूद है। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि विश्व में ऐसा कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जो बंगाल टाइगरों की उच्चतम संख्याओं के लिए प्रसिद्ध है? तो आप याद रखिएगा पूरे विश्व का ऐसा राष्ट्रीय उद्यान जो बंगाल टाइगरों की उच्चतम संख्याओं के लिए प्रसिद्ध है, ये है हमारा बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, अर्थात बाघों का सर्वाधिक घनत्व भी कहाँ पर है? बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में ही है। ठीक है भाई, अगला प्रश्न बनता है कि कान्हा किसके लिए जाना जाता है? भाई कान्हा संग्रहालय है या गुफा कला है या राष्ट्रीय उद्यान है या फिर मूर्तियां हैं भाई? तो याद रखें कान्हा राष्ट्रीय उद्यान है भाई। कान्हा किस लिए क्या है? राष्ट्रीय उद्यान है। ठीक है, आगे बढ़ती है, एक टाइगर रिजर्व भी है। अगला प्रश्न है कि केन घड़ियाल अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? कौन सा भाई? केन घड़ियाल अभ्यारण्य। बड़ा प्यारा शानदार सा प्रश्न है, तो आप हमेशा याद रखें भाई। सभी लोग जल्दी से कमेंट कर दें भाई केन घड़ियाल अभ्यारण्य कहाँ पर है। एक बात और आपको बताइएगा कमेंट करके कि पेंच राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? कौन सा भाई? पेंच राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, तो इसका सही जवाब होगा कि जो केन घड़ियाल अभ्यारण्य है ये हमारा कहाँ पर है भाई? ये हमारा छतरपुर में है केन घड़ियाल अभ्यारण्य, इतना आप याद रखिएगा। ठीक है भाई, अगला प्रश्न है कि मेघदूत बगीचा भाई कहाँ पर स्थित है? तो आप हमेशा याद रखिएगा कि जो मेघदूत बगीचा है यह हमारा मौजूद है इंदौर में। कहाँ पर है भाई? इंदौर में ये मौजूद है। नेक्स्ट प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के कौन से अभ्यारण्य में जंगली भैंसों को संरक्षण प्रदान किया जाता है? तो भाई जंगली भैंसों को संरक्षण प्रदान किया जाता है गंगऊ अभ्यारण्य में। अब आप कमेंट करके बताएं कि गंगऊ अभ्यारण्य भाई कहाँ पर है, कितने लोगों को पता है। चलिए किसी को नहीं पता तो कोई बात नहीं, मैं आपको बता देता हूँ। गंगऊ अभ्यारण्य की स्थापना भाई 1975 में हुई थी। कब? 1975 में। कहाँ पर हुई भाई? पन्ना जिले में इसकी स्थापना हुई थी भाई गंगऊ अभ्यारण्य। भाई आप लोगों ने जो कमेंट किया था कि आपका सही था, कमेंट करके बताओ आपका सही निकला था ये कि गंगऊ अभ्यारण्य कहाँ पर है। चलिए प्रश्न है भाई कि मध्य प्रदेश में गाय अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? भाई गाय अभ्यारण्य पूछ रहा है और पुलिस कांस्टेबल में ही आपका आया हुआ प्रश्न है। तो हमारा जो गाय अभ्यारण्य, शायद आपको ये प्रश्न सही ना दिख रहा हो, लेकिन गाय अभ्यारण्य पूछ रहा है, तो गाय अभ्यारण्य भाई हमारा कहाँ पर है? सल सालतरिया अगर में। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। ठीक है ना, कहाँ पर? आगर मालवा में है ये। कहाँ पर है भाई?
आगर मालवा में है। अगला प्रश्न है, एक अभ्यारण्य जो कि शिवपुर में स्थित है, एक अभ्यारण्य जो कि भाई शिवपुर में स्थित है, कौन सा है इनमें से बताइए, कौन सा अभ्यारण्य है जो शिवपुर में स्थित है? तो इसका सही जवाब है भाई कूनो अभ्यारण्य है जो कि कहाँ पर है भाई, जो कि शिवपुर में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा विश्व विरासत स्थल नहीं है, बताइएगा कौन सा निम्न में से भाई विश्व विरासत स्थल नहीं है? तो इनमें से पेंच राष्ट्रीय उद्यान है जो कि विश्व विरासत स्थल नहीं है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित वन्यजीव अभ्यारण्यों में से कौन सा होशंगाबाद में है? तो आप हमेशा याद रखिएगा दिए गए वन्यजीव अभ्यारण्यों में से होशंगाबाद में भाई बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य है जो कि होशंगाबाद में है। प्रश्न बनता है कि निम्नलिखित में से बंजर और हलोन नदियां किसके मध्य से बहती हैं भाई? तो आप हमेशा याद रखें कि बंजर और हलोन ये दोनों की दोनों नदियां भाई बहती हैं कान्हा टाइगर अभ्यारण्य से। कहाँ से भाई? कान्हा टाइगर अभ्यारण्य से होकर बहती हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि माधव राष्ट्रीय उद्यान में सामान्य रूप से देखा जाने वाला मांसाहारी कौन सा है? तो भाई माधव राष्ट्रीय उद्यान में सामान्य रूप से देखा जाने वाला जो मांसाहारी है यह है आपका तेंदुआ। अगला प्रश्न है कि भाई भारत की पहली सफ़ेद बाघ सफारी, जी हाँ, भारत की पहली सफ़ेद बाघ सफारी कौन से राज्य में खुली है? तो आप याद रखिएगा कि भारत की पहली सफ़ेद बाघ सफारी भाई हमारे मध्य प्रदेश में खुली है। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में खुली। क्या आप बता सकते हो कि भाई मध्य प्रदेश में भी कहाँ पर? तो याद रखना मध्य प्रदेश के भाई सतना में। ठीक है, अगला प्रश्न है कि पेंच राष्ट्रीय उद्यान भाई मध्य सॉरी भारत के कौन से राज्य में है? तो आप याद रखें पेंच राष्ट्रीय उद्यान भाई मध्य प्रदेश में है। कहाँ पर है? पेंच राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में चीते से पुनः परिचित कराने हेतु संभावित स्थान कौन सा है भाई? चीते से पुनः परिचित कराने हेतु संभावित स्थान आपसे पूछ रहा है, तो याद रखिएगा इसका सही जवाब है विकल्प ए नौरादेही सेंचुरी। क्या भाई? नौरादेही सेंचुरी। ठीक है भाई, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि मध्य प्रदेश राज्य के बेहतरीन सागौन का जंगल कहाँ पर पाया जाता है? तो मध्य प्रदेश राज्य का बेहतरीन सागौन का जो जंगल है भाई यह पाया जाता है रातापानी बाघ अभ्यारण्य में। कहाँ पर? रातापानी बाघ अभ्यारण्य में सागौन का बेहतरीन जंगल पाया जाता है, इतना आप याद रखिएगा। अब चलिए, और कहाँ पर रातापानी भाई? रातापानी है रायसेन में। कहाँ पर है? रातापानी है आपका रायसेन में। अगला प्रश्न बनता है कि सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान कब स्थापित हुआ था? तो आप याद रखिएगा भाई सबसे पहली बात ये सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान जो है कहाँ पर भाई? होशंगाबाद में। कितने लोग सहमत है कि हाँ सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान भाई होशंगाबाद में है। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हुई थी वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में। कब? वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में। नेक्स्ट प्रश्न है कि सांख्य सागर नामक कृत्रिम झील भाई कहाँ पर स्थित है? तो आप याद रखें, सांख्य सागर नामक जो कृत्रिम झील है यह मौजूद है हमारी कहाँ पर भाई? इसका सही जवाब है, बताइएगा कहाँ पर है? तो हम इसे याद रखें माधव राष्ट्रीय उद्यान में। कहाँ पर भाई? माधव राष्ट्रीय उद्यान में ये मौजूद है। नेक्स्ट प्रश्न है कि पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को टाइगर रिजर्व कब घोषित किया गया था? तो आप याद रखें पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को भाई टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में। नेक्स्ट प्रश्न है कि माधव राष्ट्रीय उद्यान को पहले कहाँ के महाराजा का शिकार आरक्षित क्षेत्र माना जाता था भाई? माधव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ के राजा का शिकार आरक्षित क्षेत्र था? तो इसका सही जवाब है कि यह ग्वालियर के राजा का महाराजा का जो है शिकार आरक्षित क्षेत्र था। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी वनस्पति भाई बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य में प्रमुख रूप में पाई जाती है? ऐसी वनस्पति जो बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य प्रमुख रूप से पाई जाती है, वो बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य जो है भाई हमारा होशंगाबाद में है। और प्रमुख रूप से पाई जाने वाली जो आ, क्या है भाई वनस्पति है वह है बांस। ठीक है भाई, क्या है? बांस। नेक्स्ट प्रश्न है कि भूरसिंह बारासिंगा कौन से राष्ट्रीय उद्यान का आधिकारिक शुभंकर है? तो भूरसिंह बारासिंगा भाई राष्ट्रीय उद्यान का आधिकारिक शुभंकर है। यह हमारा राष्ट्रीय उद्यान है भाई कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। कौन सा है भाई? कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। प्रश्न बनता है कि दुधवा, जी हाँ दुधवा कौन से राष्ट्रीय उद्यान का प्रमुख स्थल है भाई? कौन से राष्ट्रीय उद्यान का प्रमुख स्थल है दुधवा? तो आप याद रखें जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान का प्रमुख स्थल है भाई दुधवा हमारा। ठीक है ना, क्या दुधवा हमारा किसका भाई? जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान का प्रमुख स्थल है, इतना आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न बनता है कि भाई मध्य प्रदेश में प्रथम बार सफ़ेद बाघ कब देखा गया था? बताइए, पहली बार सफ़ेद बाघ कब देखा गया था? तो आप हमेशा याद रखें पहली बार सफ़ेद बाघ देखा गया वर्ष 1915 में भाई। कब? वर्ष 1915 में पहली बार सफ़ेद बाघ देखा गया था। प्रश्न है कि किस वर्ष में भाई कान्हा को राष्ट्रीय उद्यान के रूप में गठित किया गया था? तो आप हमेशा याद रखें कान्हा को राष्ट्रीय उद्यान के रूप में पहली बार गठित किया गया था वर्ष 1955 में। कब भाई? वर्ष 1955 में गठित किया गया था भाई। तो इसी तरह से एमपी जी के, जी हाँ एम पी जी के के टॉप प्रश्नों की सीरीज देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जाएं और टॉपिक वाइज पूरा एम पी जी के आपको इसी तरह भाई कवर कराया जा रहा है।